शान्ताकारं भुजंग सैनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगन सद्रिशं मेगवर्ण सुभांगं लक्ष्मी कांतं कमल नैनं योगी भिर्दान गम्यं वंदे विश्णूं भवभय हरं सर्वलो कैकनातं नमस्कार दोस्तों मैं विनोत पंडे आपका हरदिक स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल पर वैदिक विधान कहता है कि दस्मी को एक अहार एकादसी में नीराहार तथा द्वादसी में एकादसी में एकादसी करना चाहिए हिंदू पंचांग के अनुसार संपुर्ण वर्स में 24 एकादसियां आती है किन्तु अधिक मास की एकादसियों को मिलाकर इनकी संख्या 26 हो जाती है भगवान जी को एकादसी तिथी अति प्रिय है चाहे वह कृष्णपक्स की हो अथवा सुकलपक्स की इसी कारण इस दिन व्रत करने वाले भक्तों पर प्रभु की अपार कृपद्रस्टी सदा बनी रहती है अतह प्रत्तेक एकादसियों पर हिंदू धर्म में आस्था रखने वाले भगवान श्री विश्णु जी की पूजा करते हैं तथा व्रत रखते हैं किन्तु इन सभी एकादसियों में से एक ऐसी एकादसी भी है जिसका व्रत करने से संतान हिन अथ्वा पुत्र हिन जातकों को संतान सुक की प्राप्ति अति सिग्र हो जाती है पुत्र सुक की प्राप्ती के लिए किये जाने वाले इस व्रत को पुत्रदा एकादसी का व्रत कहा जाता है पद्मपुराण के अनुसार जिन दमपत्यों को कोई पुत्र नहीं होता उसके लिए पुत्रदा एकादसी का व्रत अत्यंत महत्वपुरुन माना गया है प्रत्येक वर्स में दो बार पुत्रदा एकडसी का वृत पोस्ट तथा स्रावन मास के सुकलपक्स की एकडसी को किया जाता है अत्व स्रावन तथा पोस्ट मास की एकडसी का महत्व एक समान ही माना जाता है अंग्रेजी कलेंडर के अनुसार पोस्ट सुकल पक्स की एकादसी दिसंबर या जन्वरी के महिने में आती है तथा स्रावन सुकल पक्स की एकादसी जुलाई या अगस्त के महिने में आती है स्रावन मास की सुकल एकादसी को स्रावन पुत्रदा एकादसी कहा जाता है तथा इस एकादसी को पवित्रोपना एकादसी या पवित्र एकादसी के नाम से भी जाना जाता है पुत्रदा एकादसी व्रत का महत्व हिंदु धर्म में जन्म मरण से जुड़े संस्कारों का अत्यधिक महत्व होता है। पुत्र द्वारा किये जाने वाले अंतिम संस्कारों से ही माता-पिता की आत्मा को मुक्ति प्राप्त होती है। श्रात की नियमित क्रियाएं भी पुत्र द्वारा ही संपादित की जाती है। ऐसा माना जाता है कि माता पिता की मृत्य के पस्चात पुत्र द्वारा स्रात करने से मृतक की आत्मा त्रुप्त होती है। अतह यदी कोई पुत्रहिन या नी संतान व्यक्ती यह व्रत पुर्ण विदी विदान तथा स्रद्धा भाव से करता है तो उसे संतान सुक अवश्य ही प्राप्त होता है। स्रावण पुत्रदा एकादसी का स्रवण एवं पठन करने से मनुष्य के समस्त पापों का नास होता है, वंस में व्रिद्धी होती है तथा मनुष्य भुलोक में सभी सुक भोग कर परलोक में स्वर्ग प्राप्त करता है. पुत्रदा एकादसी व्रत विदी एकादसी व्रत का प्रारंब दस्मी तिथी से ही हो जाता है, पुराणों के अनुसार पुत्रदा एकादसी व्रत रखने वाले व्यक्ति को दस्मी के दिन लहसून, प्याज एवं तामसी आहर ग्रंड नहीं करना चाहिए, साथ ही दस्मी त सीथी के साय काल में सूर्याश्ट के पश्चात भोजन भी ग्रण नहीं करना चाहिए। 10-3 के दिन किसी प्रकार का भोग विलाश नहीं करना चाहिए HAWA रात्री में भगवान जी का नाम स्मरण करते हुए सेयन करना चाहिए। पुत्रदा एकादसी के दिन प्रातकाल सुर्यवदय से पुर्व उठकर स्नानादी से सुद्ध हो जाएं तथा स्वच्छ वस्त्र धारण कर भगवान स्री विश्णु जी की प्रतिमा के समक्स घी का दीपक प्रजवलित करें इस दिन विशेश कर विश्णु जी के बाल गोपाल रूप की पुजा अवश्य करें भगवान विश्णु जी की पुजा में तुलसी, रितिफल एवं तील का प्रयोग अवश्य करें एकादसी का ब्रत रखने वाले जातक अपना मन सांत एवं स्थिर रखें किसी भी प्रकार की द्वेश भावना या क्रोध मन में ना लाएं ब्रत के दिन परनिंदा करने या सुनने से दूर रहें ब्रत के दिन अन्न वर्जित है अता संपुर्ण दिन निराहार रहें तथा सायकाल पूजा संपन्न होने के पस्चात आवशक्ता अनुसार फलाहार कर सकते हैं। एकादसी के ब्रत में रात्री जागरण का अधिक महत्व माना गया है। यथा संभव रात में जागरण करें तथा भगवान का भजन किर्टन करें। एकादसी के दिन विश्णु सहस्त्र नाम का पाठ करने से भगवान विश्णु जी की विशेश कृपद्रस्टी प्राप्त होती है। व्रत के अगले दिन अर्था द्वादसी को भगवान विश्णु जी को अर्द देकर पूजा संपन्न करनी चाहिए। तथा व्रत का पारण सही महुरत में करें, अन्यथा व्रत का लाब नहीं प्राप्त होगा। द्वादसी तीथी पर ब्रामण को भोजन करवाने तथा दक्षीना से उन्हें संतुष्ट करने के पस्चात उनसे आशिर्वात प्राप्त करके स्वयम भोजन गहन करें। यदि आप किसी कारण व्रत नहीं रखते हैं तो भी एकादसी के दिन चावल का प्रयोग भोजन में भूल कर भी ना करें। पुत्रदा एकादसी व्रत का पारण एकादसी के व्रत की समाप्ती करने की विधी को पारण कहते हैं। कोई भी व्रत तब तक पुर्ण नहीं माना जाता, जब तक उसका विधिवत पारंड न किया जाये। एकादसी व्रत के अगले अगले दिन शुर्योदय के पस्चाथ पारंड किया जाता है। ध्यान रहे। एकादसी व्रत का पारण द्वादसी तीथी समाप्त होने से पहले करना अती आवश्यक है यदि द्वादसी तीथी सुर्योदय से पहले समाप्त हो गई हो तो एकादसी व्रत का पारण सुर्योदय के पस्चात ही होता है द्वादसी तीथी के भीतर पारण ना करना पाप के समान होता है एकादसी व्रत का पारण हरीवासर के दोरान नहीं करना चाहिए व्रत तोड़ने के लिए सबसे उपर्युक समय प्रातकाल होता है व्रत करने वाले स्रध्धालूओं को मध्यान के दोरान व्रत तोड़ने से बचना चाहिए जो भक्तगण व्रत कर रहे हैं उन्हें व्रत समाप्त करने से पहले हरीवासर समाप्त होने की प्रतिक्षा करनी चाहिए हरीवासर द्वादसी तिथी की पहली एक चोथाई अवधी होती है यदि कुछ कारणों की वज़ा से जातक प्रातकाल पारण करने में सक्षम नहीं है तो उसे मध्यान के पस्चात पारण करना चाहिए पुत्रदा एकदसी व्रत की पौरानिक कथा सभी एकदसीयों के महत्व को सही से व्याख्याईत करने के लिए हमारे ग्रंतों में एकदसीयों से जुड़ी पौरानिक कथा प्राप्त होती है स्रावन पुत्रदा की व्रत कथा कुछ इस प्रकार है बात उस समय की है जब युधिष्टिर जी कृष्ण भगवान से कहते हैं की हे मधु सुदन स्रावन सुकल एकदसी का नाम क्या है कृपा करके व्रत करने की विधी तथा इसका महत्व बताईए कृष्ण भगवान कहने लगे की इस एकदसी का नाम पुत्रदा एकदसी है आप सांती पुर्वक इसकी कथा सुनिए क्योंकि इसकी कथा सुनने मात्र से ही वाचपे यग्य का फल प्राप्त होता है द्वापर युक के आरंभ में महिश्मती नाम का एक नगर था जिसमें महिजीत नामक एक राजा राज्य करते थे वे अत्यंत ही नेमी धर्मी राजा थे राजा अपनी प्रजा से पुत्र के समान प्रेम भाव रखते थे प्रजा की सुख सुविधाओं का न्याय का ब्राम्मनों के सम्मान का दान पुन्य का उन्हे भलिभाती ध्यान रहता था किन्तु पुत्र हिन होने के कारण राजा को राज्य सुख दायक नहीं प्रतित होता था उनका मानना था कि जिसके संतान न हो उसके लिए यह लोग तथा परलोग दोनों ही दुखदायक होते हैं पुत्र सुक की प्राप्ती के लिए राजा ने अनेक उपाय किये किन्तु राजा को पुत्र की प्राप्ती नहीं हुई अता बुद्धा वस्ता आती देख राजा ने दरबार में ग्यानवान ब्रामणों पुजारी पुरोहितों तथा प्रजा के प्रतिनिध्यों को बुलाया तथा कहा कि हे ग्यानियों ब्रामण देवताओ तथा मेरे प्रिये प्रिये जनों मेरे खजाने में अन्याय से किया हुआ धन नहीं रखा है, न मैंने कभी देवताओ तथा ब्राम्मनों का धन बल पुर्वक छीना है, किसी दूसरे की धरवर भी मैंने नहीं ली, प्रजा को पुत्र के समान मान रहा हूं, मैं अपराधियों को भी पुत्र तथा बांधवों की तरह डंड देता हूं, कभी मैं अत्यंत दुखी रहता हूं, इसका क्या कारण है? कोई बता सकता है, प्रजा भी राजा के यहां संताण न होने से दुखी तो पहले से ही थी, किंतु राजा के इस प्रकार अपनी व्यथा प्रकट करने से सभी की आखों में अशुरों की धारा प्रवाहीत होने लगी, सामना की पूर्ती के लिए किसी श्रेष्ट तपस्वी मुनी को खोचते रहे। कई दिनों के पश्चात एक दिन एक आश्रम में उन्होंने एक वयव वृद्ध धर्म के ग्याता श्रेष्ट तपस्वी परमात्मा में मन लगाए हुए तथा निराहार रहने वाले जितेंद्रिय, जितात्मा, क्रोध हिन, सनातन धर्म के सभी तत्वों के ग्याता तथा समस्त सास्त्रों के ग्यानी महत्मा लोमेश मुनी जी को देखा जिनका कल्प व्यतित होने पर सरीर का केवल एक रोम गिर्ता था। उन्होंने लोमेश रुशी को अपनी मनोव्यता सुनाते हुए कहा कि हे महरशी आप हमारी बात जानने में ब्रह्मा जी से भी अधिक समर्थ हैं। यह संकट अवश्य नष्ठ हो जाएगा क्योंकि महान पुरुशों के दर्शन मात्र से सभी कष्ट दूर हो जाते हैं। अता आप कृपा करके हमारे राजा के पुत्र होने का कोई उपाय बताएं। यह बात सुनने के पस्चात रिशी लोमेश जी ने कुछ देर के लिए अपने नेत्र बंद किये तथा राजा के पुर्वजनम का बृतांत जानकर आगे बताने लगे कि यह राजा पुर्वजनम में एक निर्धन व्यपारी था। निर्धन होने के कारण इसने कई बुरे कर्म किये। यह एक गाउं से दूसरे गाउं व्यपार करने जाया करता था। एक समय जेश्ट मास के सुकलपक्स की दौधसी के दिन मध्यान के समय एक जलाशय पर जल पीने गया। वह पिछले दो दिन से भूका प्यासा था। उसी स्थान पर एक ततकाल ही ब्याही हुई प्यासी गव मता जल पी रही थी। राजा ने उस प्यासी गाय को जल पीते हटा दिया तथा स्वयम जल पीने लगा अतह राजा को यह दुख सहना पड़ रहा है अज्ञान वस ही किन्तु एकदसी उपवास संपन्न करने के फल स्वरुप इस जन्म में वह राजा बना तथा प्यासी गाय को जल पीने से रोकने के कारण फुत्र वियोक का दुख सहना प पताईये जिस प्रकार राजा का यह पाप नश्ठ हो जाए इस पर लोमेश मुनी जी कहने लगे कि स्रावन सुकल पक्सकी का दसी को जिसे पुत्रदाय एका दसी भी कहते हैं तुम सभी यह व्रत पुर्ण स्रद्धा भाव से करो तथा रात्री को जागरण करो जिससे प्रजा को पुत्र की प्राप्ती भी अवश्य हो जाएगी लोमेश रिशी के एसे वचन सुनकर मंत्रियों सहित समस्त प्रजा नगर को लोट आई तथा जब स्रावन सुकल एकादसी आई तो रिशी के आग्यानुसार सभी ने पुत्रदा एकादसी का व्रत तथा जिसके पुण्य के प्रभाव से राणि ने गर्ब धारन किया तथा प्रसवकाल समाप्त होने पर उन्हें एक पुत्ररतन की प्राप्ती हुई अता हो जाता है अता संतान सुक की इच्छा करने वाले इस व्रत को अवश्य करें इसके कथा को सुनने से मनुस्य सभी पापों से मुक्त हो जाता है तथा वह भुलोक में संतान सुक भोग कर परलोक में स्वर्ग को प्राप्त करता है।